Let's start with rule number 22। बहुत सिंपल रूल है। क्या कहना चाह रहा है ये रूल? देखिए अगेन, ये हमारा प्लेनेट और ये रहा जीरो डिग्री लैटिट्यूड यानी लो लैटिट्यूड, ये रहा 90 डिग्री लैटिट्यूड हाई लैटिट्यूड। इसके साथ साथ एक पहाड़ का एग्जाम्पल भी लेते हैं। ये माउंटेन है, माउंटेन। क्या कहना चाहता है ये रूल? ये रूल सिंपली एक बात कहता है कि जो ऑर्गेनिजम्स या प्लांट्स लो लैटिट्यूड पे होते हैं उन प्लांट्स की हाइट ज्यादा होती है, और जैसे जैसे हाई लैटिट्यूड पे जाएंगे प्लांट की हाइट है वो स्मॉल होती चली जाएगी, और एकदम हाइट पे जाएंगे तो क्रीपर्स टाइप के प्लांट मिलेंगे, हाइटेड प्लांट्स नहीं मिलेंगे। सेम कहानी, पहाड़ों के नीचे वाले साइड पर जो प्लांट्स होंगे वो तो लंबे होंगे, जैसे जैसे ऊपर जाएंगे प्लांट्स की हाइट कम होती चली जाएगी और एकदम ऊपर पहुंचेंगे तो वहां बेल क्रीपर टाइप के प्लांट्स मिलेंगे। ये है Rapoport's rule, Rapoport's rule. Eco geographical rule है, यहां ज्योग्राफी भी इस्तेमाल हो रही है और ECOLOGY भी इस्तेमाल हो रही है कि latitudinal ranges of plant and animals are smaller at lower latitude than at higher latitude. छोटे लैटिट्यूड के ऊपर टॉल एनिमल्स होंगे और टॉल प्लांट्स होंगे, एंड जो हायर है उस पे ड्वार्फ छोटे हाइट के एनिमल्स होंगे, प्लांट्स होंगे। सेम कॉन्सेप्ट आपको माउंटेन के ऊपर भी लगाना है। तो ये हो गया Rapoport's rule. Thank you.